नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है लॉकडाउन में वट सावित्री की पूजा कैसे करें। बहुत से लोग उलझन में पड़े हुए हैं, सबके पास तरह तरह के सवाल हो रहे हैं कि लॉकडाउन चल रहा है और लॉकडाउन को विभिन्न जोनों में डिवाइड किया गया है, red zone, green zone, orange zone. तो ग्रीन जोन में तो कुछ छूट मिल रही है, लेकिन रेड और ऑरेंज जोन वालों को बिल्कुल भी छूट नहीं मिल रही है। तो वो वट सावित्री की पूजा घर में कैसे करेंगे, घर में किसकी परिक्रमा करेंगे, बरगद का पेड़ नहीं मिलेगा तो क्या करेंगे, घर में फेरी कैसे लगाएंगे और घर में फेरी किसका एवं कितना लगाएंगे, धागा कहाँ लपेटेंगे एवं व्रत का पारण कब और कैसे खोलेंगे। बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं। आज मैं अपने इस वीडियो के माध्यम से वो सारे सवालों के जवाब दे दूंगी जिससे आपका उलझन दूर हो। दोस्तों आप किस जोन में रहते हैं आप कमेंट करके हमें बताएं, मैं उपाय बताऊंगी आपको। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और आपके फ्रेंड सर्किल में, फैमिली सर्किल में सबके पास अगर यही सवाल हो, यही उलझन हो, तो आप मेरे इस वीडियो को अपने फ्रेंड एंड फैमिली सर्किल में शेयर भी करेंगे। दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं वट सावित्री व्रत की महिमा क्या है। ये इतना महत्वपूर्ण है। हिंदू परंपरा में स्त्रियां अपने पति की दीर्घायु और सुखद वैवाहिक जीवन के लिए तमाम व्रत का पालन करती है। वट सावित्री व्रत भी सौभाग्य प्राप्ति के लिए एक बड़ा व्रत माना जाता है। यह व्रत ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को मनाया जाता है। इस बार यह व्रत 22 मई को मनाई जाएगी। इसके साथ सत्यवान और सावित्री की कथा जुड़ी है, जिसमें सावित्री ने अपने संकल्प और श्रद्धा से यमराज से सत्यवान के प्राण वापस ले लिए थे। महिलाएं भी संकल्प के साथ अपने पति की आयु और प्राण की रक्षा के लिए इस दिन व्रत और संकल्प लेती है। इस व्रत को करने से सुखद और संपन्न दाम्पत्य का वरदान मिलता है। वट सावित्री का व्रत संपूर्ण परिवार को एक सूत्र में बांधे भी रखता है। दोस्तों चलिए लॉकडाउन में वट सावित्री की पूजा कैसा करना है। तो जैसे 22 मई को मैंने बताया कि वट सावित्री व्रत है, तो आप 21 तारीख को ही अगर आसपास में बरगद का पेड़ है तो आप एक बरगद की टहनी तोड़कर आप एक गमले में लगा लें और 22 तारीख को आप उसी बरगद की टहनी को विधि विधान से पूजा करें। जैसे धागा लपेटती हैं तो धागा लपेटें, कम से कम आपको 7 परिक्रमा अवश्य करनी है और उसी बरगद की टहनी को धागा लपेटना है। अगर आपको बरगद के पेड़ की टहनी नहीं मिलती है तो आपके घर में तुलसी का पौधा अवश्य ही होगा, तो आप तुलसी के पौधे को ही पूजा स्थल पे रख के उसी की पूजा करें, उसी में धागा लपेटें और उसी की परिक्रमा करें। और अगर आपके घर में तुलसी का पौधा भी ना हो तो आप कलश स्थापना करके कलश की ही पूजा करें, कलश को ही।
इसके साथ ही मैंने ये भी बताया है एक वीडियो में कि आप एक चौकी या पाटे ले लें, उस पर लाल रंग का कपड़ा बिछाकर उस पर एक लक्ष्मी नारायण की मूर्ति, साथ ही भगवान शिव माता पार्वती की प्रतिमा या मूर्ति स्थापित करें। दोस्तों, त्रिदेव में ही पूरी दुनिया निहित है। बरगद के पेड़ की पूजा भी त्रिदेव के प्रतीक के रूप में ही करते हैं। साथ ही आप वहाँ पर एक तुलसी का पौधा रख सकती हैं। जो भी पूजा की सामग्री आपके पास उपलब्ध है बस उसी से आपको पूजा करना है। अगर धागा ना मिल रहा हो, जैसे कच्चा सूत से बहुत लोग परिक्रमा करते हैं और कच्चा सूत नहीं मिल रहा हो, घर में भी नहीं हो, तो जो सिलाई वाला धागा होता है उसी से आप परिक्रमा करें, उसी को लपेटें, चाहे तो बरगद की टहनी में, नहीं तो तुलसी के पौधे में आप उसी धागे को लपेट सकती हैं। सारा विधि विधान से पूजा करने के बाद भींगे हुए चने हाथ में लेकर सावित्री और सत्यवान की कथा अवश्य सुननी चाहिए। और भींगे हुए चने और बट वृक्ष का फल अगर मिल रहा हो तो खाकर व्रत को खोलना चाहिए कथा सुनने के बाद। और अगर बट वृक्ष का फल नहीं मिल रहा हो तो सिर्फ भींगे हुए चने खाकर ही अपना व्रत खोलें। अब बहुत लोगों का सवाल है कि पंखा न मिलेगा तो क्या करेंगे। अगर आपको पंखा नहीं मिलता है तो मैंने बताया है कि अगर पिछले साल का आपके पास पंखा रखा है तो उसे धो करके इस्तेमाल कर सकती हैं, लेकिन दूसरे का पंखा आपको इस्तेमाल नहीं करना है। और पिछले साल का पंखा अगर नहीं रखा हो, नया यूज़ किया हुआ हो, तो आप घर में एक प्लास्टिक का पंखा बना के उसका इस्तेमाल कर सकती हैं। दोस्तों, एक बात और मैं बता दूं, जहाँ पर आपने बरगद की टहनी को लाकर गमले में लगाया है वहाँ पे सावित्री सत्यवान की फ़ोटो अवश्य रखें। और अगर तुलसी का पौधा का आप पूजा कर रही हैं तो तुलसी के पौधे के पास भी सावित्री सत्यवान की फ़ोटो अवश्य रखना है। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आपकी सारी उलझन मेरे इस वीडियो के द्वारा दूर हो गई होगी। वीडियो पसंद आए हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.